नमस्कार दोस्तों, आज के हफ्ते की हमारी किताब का नाम है master key system by Charles Haanel. Charles Haanel की ये किताब 1912 की एक 24 हफ्ते का पर्सनल डेवलपमेंट कोर्स के रूप में पब्लिश हुई थी और 1916 में उसकी किताब बन गई। चार्ल्स हनेल कहते हैं कि जब हम अपने विचारों पर कंट्रोल पाना सीख लेते हैं तो हमारे अंदर हार्मनी यानी सुसंगतता निर्माण होती है। हम अपने सबकॉन्शियस माइंड यानी अंतर्मन के द्वारा ब्रह्मांड से जुड़े होते हैं और हम उस ब्रह्मांड की कई सारी शक्तियों को अपने सबकॉन्शियस माइंड के द्वारा अपनी जिंदगी में ला सकते हैं और इसीलिए हमारा भविष्य पूरी तरह हमारे कंट्रोल में होता है। हमारा मन एक स्टैटिक एनर्जी है यानी स्थिर ऊर्जा, और हमारे विचार एक डायनामिक एनर्जी है यानी बदलने वाली ऊर्जा, और ये विचार एक वाइब्रेटरी फोर्स यानी कंपन गति निर्माण करते हैं जो हमारे स्थिर मन को एक्टिव बना देती है। इसीलिए वो कहते हैं कि ब्रह्मांड से हमारे हकीकत के लाने में हमारे विचार ही सबसे बड़ा रोल प्ले करते हैं। हर विचार एक कारण है और हर रिजल्ट एक परिणाम है। अगर हमें अपने परिणामों को मनचाहा बनाना है तो हमें अपने हर विचार पर कंट्रोल यानी नियंत्रण रखना होगा। मतलब हमारे मन के अंदर की दुनिया वो कारण है, वो कॉज है जो हमें हमारे बाहरी दुनिया में इफेक्ट के रूप में, परिणाम के रूप में दिखाई देती है। और अगर हम अपने बाहर की दुनिया को बदलना चाहते हैं तो हमें अपने अंदर के विचारों को बदलना पड़ेगा। हमारा मेन प्रॉब्लम ये होता है कि हमें अपने सही पसंद के बारे में पता ही नहीं होता। हमारी अपनी सही पसंद क्या है, इसके बारे में कई सारी उलझने और अज्ञान होता है और इस वजह से हम औरों की बातों को ही सफलता, अपनी पसंद मानने लगते हैं। चार्ल्स कहते हैं कि सबसे ज़्यादा वक्त हमें यही ढूंढने में देना है कि हम सच में क्या चाहते हैं, क्योंकि वही सबसे कठिन काम है। हमारा बहिर्मन यानी कॉन्शियस माइंड पांच सेंसेस के द्वारा दी गई जानकारी को इकट्ठा करके डिसीजन लेता है और हमारा अंतर्मन यानी सबकॉन्शियस माइंड बिना किसी एनालिसिस के हमारे कोर से यानी गहराई से ये जानता है कि हमें क्या पसंद है। हमारा सबकॉन्शियस माइंड कभी कंप्लेन नहीं करता, वो सिर्फ प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढने में लग जाता है। हमारा सोलार प्लेक्सस यानी मणिपुर चक्र जिसे कहते हैं, हमारी नाभि, हमारे पूरे शरीर को एनर्जी सप्लाई करता है। जब भी किसी का सोलार प्लेक्सस स्ट्रॉन्ग यानी मजबूत होता है, उस इंसान की पर्सनालिटी मैग्नेटिक बन जाती है। हम जितने पॉजिटिव और खुशी के बारे में सोचते हैं उतना हमारा सोलार प्लेक्सस एक्सपांड यानी बड़ा होता है, और जितना हम नेगेटिव या दुखी विचार करते हैं हमारा सोलार प्लेक्सस श्रिंक यानी सिकुड़ जाता है। और यही वजह यह है कि हमारा एटीट्यूड यानी नजरिया डिसाइड करता है कि हम अपनी जिंदगी में क्या अट्रैक्ट करेंगे।
जब हम सोच समझकर अपने सोलार प्लेक्सस यानी मणिपुर चक्र को मजबूत करते हैं तो अपने आप हमारा डर कम होने लगता है और हम स्वस्थ, मजबूत और हारमोनियस जिंदगी को अट्रैक्ट करने लगते हैं। फिर हमें सिर्फ इच्छा करनी होती है, हमारी एनर्जी उसे पूरा करने में लग जाती है। हम सब इस ब्रह्मांड से जुड़े हैं और हम जब अपने सपने से जुड़े हर किसी का भला चाहते हैं, अपने आप हमारे सपने पूरे होने लगते हैं। हम जो और जितना देंगे वो सब मल्टीप्लाई होकर हमारे पास वापस आएगा। ये ब्रह्मांड का नियम है। हर चीज़ जो हमें दिखाई देती है वो उसकी अपनी कोई ताकत नहीं होती। मन यानी एनर्जी दिखाई नहीं देती, लेकिन वही हर चीज़ को चलाती है। हमारी 90% ज़िंदगी सबकॉन्शियस माइंड से चलती है। इसलिए अगर हम ज़िंदगी में कुछ बदलाव चाहते हैं तो हमें अपने सबकॉन्शियस माइंड को बदलना पड़ेगा। जितना हम अंदर से एनर्जी को स्ट्रॉन्ग बनाएंगे उतनी हमारी ज़िंदगी हमें मन चाहे रिजल्ट्स देगी। आज के दौर में इंसान के दो मेन प्रॉब्लम्स हैं, एक है बीमारी और दूसरा है एंग्जाइटी यानी बहुत ज़्यादा चिंता, जिनके कारण हम अपनी एनर्जी को स्ट्रॉन्ग नहीं रख पाते हैं। चार्ल्स इसके लिए कुछ स्टेप्स बताते हैं जो हमें अपने एनर्जी को बढ़ाकर सपने पूरे करने में हमारी मदद करते हैं। फर्स्ट स्टेप है, सबसे पहले अपने सपने को फिक्स करें। जैसे कि पहले कहा गया है कि टाइम देकर सच में हम क्या चाहते हैं ये सोच कर उसको फिक्स करें। दूसरा स्टेप है उसे डिटेल में विजुअलाइज करें, उसके पूरे होने को विजुअलाइज करें। तीसरा स्टेप है उस सपने के पूरे होने की अपेक्षा करें, एक्सपेक्टेशन। और चौथा स्टेप है अपने मन के अंदर से उस सपने के बारे में सारे डर, सारी शंकाओं को पूरी तरह से हटा देना है। मतलब हमें जो चाहिए उसी पर फोकस रखना है। अपने फोकस यानी ध्यान को जरा सा भी उस बात पर मत जाने दीजिए कि जो हमें नहीं चाहिए। ज़्यादातर हम अपने सपने को लेकर एंग्शियस ही हो जाते हैं, चिंता करने लगते हैं और फिर वही सब हकीकत में लाने में हमारी एनर्जी लग जाती है। हम बिल्कुल उस बच्चे की तरह हो जाते हैं जो एक बीज को बोकर हर घंटे देखने चला जाता है कि क्या पेड़ उग आया। जब बार बार उस बीज को डिस्टर्ब किया जाएगा तो शायद वो जर्मिनेट होगा ही नहीं। बस हम भी अपने सपने के बारे में यही गलती करते रहते हैं। सफल इंसान वो होते हैं जो अपने सपने को इमेजिनेशन में यानी कल्पना में बढ़ते हुए, ग्रो होते हुए देखते हैं। हमें जो भी चाहिए उसे हमें जितना हो सके देना है, तभी हम अपने मन के अंदर उस बात की एनर्जी को स्ट्रोंग कर पाते हैं जो फिर अपने आप हमारे सपने को खींच कर लाती है। जब हम अपने इमेजिनेशन को ज़्यादा देर तक विजुअलाइज कर पाते हैं तो हमारी एनर्जी उसे हकीकत बनाने में लग जाती है और फिर सिर्फ कुछ वक्त का ही फासला होता है हमारे सपने को हकीकत बनने में। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो ये जो वक्त लगता है उस वक्त में हमें अपने सपने के पूरे होने पर पूरा विश्वास रखना ज़रूरी है, तभी हम इस सपने के विजुअलाइजेशन से लेकर हकीकत बनने के वक्त को कम कर सकते हैं। हमारा विजुअलाइजेशन जितना धुंधला होगा, ब्लर होगा, उतना ज़्यादा वक्त और ज़्यादा गलतियाँ हमारे सपने को हकीकत में लाने में होगी। और हमारा विजुअलाइजेशन जितना क्लियर होगा उतना फास्ट और परफेक्ट हमारी हकीकत होगी। इसलिए हमें अपनी ताकत को, मन की ताकत को पहचानना, सपने देखने का साहस करना और उन पर विश्वास करना सीखना होगा। हमें जो कुछ भी पाना है उसके लिए सबसे पहला और बेसिक रिक्वायरमेंट है कि खुश रहना। हम जो भी खुश रहकर मांगते हैं वो सब हमें ज़रूर मिलता है और खुशी से स्वीकार करते हैं तो अपने आप हम हर सपने के पूरे होने का पैटर्न क्रिएट करते हैं। इसलिए हमारे विचारों में क्लैरिटी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे विचार जितने क्लियर होंगे उतने कम विचार मन में आएंगे और उन पर काम करना हमारे सबकॉन्शियस माइंड के लिए आसान हो जाएगा। उसी तरह हमारे विचार जितने क्लियर होंगे उतनी हमारे मन के सामने उसकी क्लियर छवि यानी पिक्चर्स आ जाएगी, जिस पर सबकॉन्शियस माइंड आसानी से और तुरंत काम कर सकता है। हमारी राहों में अड़चने, प्रॉब्लम्स तो आते ही रहेंगे, लेकिन उनकी ओर नेगेटिव इमोशन से नहीं देखना है, बल्कि ये प्रॉब्लम्स हमें हमारे सपने के पास जाने के लिए तराशने का यानी प्रिपेयर करने का काम करने आए हैं, ये हमें सोचना ज़रूरी है। हमारे विचार पहले हकीकत में शब्दों के द्वारा आते हैं और इसीलिए वर्ड यानी शब्दों को पावर कहा गया है। उसके बाद विचार एक्शन में आता है, मतलब हमारे विचार हमारे शब्द बनते हैं और फिर एक्शन। इसीलिए चार्ल्स कहते हैं कि अगर हम सफलता चाहते हैं तो हमें असफल होने के विचारों को छोड़कर सिर्फ सफलता के विचारों को पकड़े रखना बहुत ज़रूरी है और उसके लिए हमें अपने शब्दों के, बातों के बारे में भी अवेयर होना ज़रूरी है। ब्रह्मांड का एक नियम है लॉ ऑफ कंपेंसेशन, मतलब हम जो भी देते हैं, पैसे हो, प्यार हो, सेवा हो, ज्ञान हो, वो सब कुछ मल्टीप्लाई होकर हमारे पास आने लगता है। और इसीलिए देना जो भी पॉसिबल है ज़रूरी है। हम पैसे के और सफलता के ब्रह्मांड के जुड़े नियमों को अगर ठीक से समझ लेते हैं ना, तो हमें पता चलता है कि पैसे पास होने में खुशी नहीं है, लेकिन उसके बदले में हम जो खरीदते हैं वो हमें खुशी देता है। उसी तरह एक बार सफल होना उतना खुशी नहीं देता जितना बार बार हमेशा सफल होना खुशी देता है। मतलब हमें पैसे चाहिए, इसके बजाय हमें उस पैसे से क्या करना है, हम क्या करेंगे, ये हमें पता होना ज़्यादा ज़रूरी है। हमारे पास ज़िंदगी में कोई पर्पस यानी उद्देश्य होना बहुत ज़रूरी है। सफलता के लिए चार्ल्स थ्री स्टेप्स बताते हैं। एक, सपनों को फिक्स करना। दो, विजुअलाइजेशन और तीन, उसके पूरे होने पर हंड्रेड परसेंट विश्वास रखना। अपने विचारों को, फीलिंग्स को, बातों को और इमेजिनेशन यानी कल्पना को सिर्फ अपने सफलता पर ही केंद्रित करके, उन्हें नियंत्रित करके हम जिंदगी में सफलता के कड़ी का पैटर्न क्रिएट कर सकते हैं, एक चेन क्रिएट कर सकते हैं सफलता की। इसके लिए हमें अपने सपने को तब तक मन में सोचते रहना है जब तक मन की आंखों के सामने उसके पूरे होने के पिक्चर्स क्लियरली दिखाई देने लगे। यही प्रकृति का नियम है। हमारी इमेजिनेशन यानी कल्पना शक्ति एक बहुत अच्छी सेवक है। जो भी हम उससे कहेंगे वो करेगी, लेकिन वो एक बहुत ही खराब मालिक है, क्योंकि क्या इमेजिन करे ये उसे नहीं पता। और उसी कारण कई बार हम गलत कल्पना कर लेते हैं और गरीबी, बीमारी, धोखा जैसी बातों को अपनी जिंदगी में इनवाइट करते हैं। इमेजिनेशन की प्रैक्टिस करते वक्त हमें एक बात का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि happiness और हार्मनी यानी खुशी और सुसंगतता, ये दोनों हमारे मन की अवस्था है जो किसी भी बाहरी बातों पर डिपेंड नहीं है। जबकि हमारे सपने पूरे होना, मन चाही चीज़ों को पाना, ये खुश मेंटल स्टेट के रिजल्ट्स है। इसलिए हम जो भी टेक्निक इस्तेमाल करें उसे खुश होकर हैप्पी स्टेट में करना बहुत ज़रूरी है। हमारे आज की ज़िंदगी, आज की हकीकत हमारे डोमिनेंट यानी ज़्यादा देर किए जाने वाले विचारों का रिजल्ट है। हमें दुनिया को अपने पांच सेंसेस से ही महसूस करने की आदत पड़ गई है और उन्हीं फीलिंग्स के अनुभव के आधार पर हम अपने बिलीफ्स को बनाते हैं, जबकि हमें अपने खुद की दुनिया के उस हकीकत को, सपने को पांच सेंसेस से महसूस करना चाहिए जिसे हम हकीकत बनाना चाहते हैं। और इसके लिए हमें प्रैक्टिस करनी होती है। हमें हर वक्त अपने सपने के फेवर में उसको सपोर्ट करने वाले विचारों पर ही मन को टिकाए रखना है। इसके लिए हमें अपने सपने को इतना इंटरेस्टिंग बनाना है कल्पना में अपनी कि हम उस पर से मन को हटा ही ना पाए। इससे हमें उसी तरह की बातें, चीजें आसपास दिखाई देने लगती है और ये सिग्नल है कि हम सही दिशा में सोच रहे हैं। इसका मतलब हमारा मन धीरे-धीरे हमारे सपने को मैग्नेट की तरह हमारी जिंदगी में खींच कर ला रहा है। हमारे ज्यादातर सपने हमारे सबकॉन्शियस माइंड से आते हैं, क्योंकि कॉन्शियस माइंड बिल्कुल लॉजिकल होता है, उसे सपने देखना आता ही नहीं। इसलिए हमारे सपने सबकॉन्शियस माइंड से आते हैं और उसके पास उन्हें पूरा करने की ताकत भी होती है। इस बात पर हमें विश्वास करना बहुत जरूरी है और इस सपनों को इमेजिन करने की, विजुअलाइज करने की प्रैक्टिस करना भी जरूरी है। और जब हम एक एक सपने को सच बनता देखते हैं तो हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है और धीरे-धीरे इसकी प्रैक्टिस करके हम मास्टरी हासिल करते हैं। हमारा एटीट्यूड बदल जाता है और हमारा माइंडसेट सक्सेस वाला बन जाता है। जब तक हम इस तरीके से कोई बात हासिल नहीं करते हैं तब तक कई बार उसे जैसे तैसे हासिल तो किया जा सकता है, लेकिन उसे रिटेन नहीं किया जा सकता, क्योंकि हमारा माइंडसेट उसके लिए रेडी नहीं है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है लॉटरी money. कई बार हम देखते हैं कि लोग बर्निंग डिजायर के कारण लॉटरी तो जीत जाते हैं काफी बड़ी अमाउंट की, लेकिन उतनी ही जल्दी वो सारा पैसा उनके हाथ से चला जाता है।
अगर हमारे विचार स्ट्रॉन्ग है, क्लियर है, पॉजिटिव है, तो वो हमारे health, वेल्थ और रिलेशनशिप में रिफ्लेक्ट होते हैं, दिखाई देते हैं। अपने विचारों को पावरफुल बनाने के लिए हमें इस बात को जानना जरूरी है कि सारा ब्रह्मांड हमारे मन के अंदर मौजूद है। हम उसके पावर को अपने कंट्रोल में नहीं ले सकते, लेकिन हम उस पावर से जुड़कर खुद एक यूनिवर्स यानी ब्रह्मांड बन सकते हैं। हमारे मन में हम जिस विचारों को बार-बार सोचते हैं वो विचार एक मैग्नेट यानी चुंबक बन जाता है, उसकी पावर बढ़ने लगती है। हमें अपने मन की पिक्चर्स को देखने की प्रैक्टिस करनी होती है और ये पिक्चर्स हमारे विचारों के साथ-साथ बनते हैं और उसी तेजी से बदलते रहते हैं। अगर हम अपने सपने की पिक्चर को ज़्यादा देर तक देखना चाहते हैं तो हमें अपने मन को उसी विचार पर टिके रहने की आदत डालनी होगी। हमारे विचार एक बीज यानी सीड की तरह होते हैं, जिसे हम उन्हें सबकॉन्शियस के उपजाऊ ज़मीन में बोते हैं, उनके बड़े पेड़ बनने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। बस हमें उन्हें बार-बार अफर्मेशन, विजुअलाइजेशन, इमेजिनेशन के खाद और पानी से सींचना होता है। अगर हम किसी बीमारी को ठीक करना चाहते हैं तो हमें अपने विचारों में हम ठीक है ये सोचना, बोलना और देखना बहुत ज़रूरी है। लॉ ऑफ वाइब्रेशन के मुताबिक हमारे शरीर पर हमारे मन का कंट्रोल होता है, इसलिए जितना हम अपने बीमारी के ठीक होने में नेगेटिव विचारों का इस्तेमाल कम या नहीं करते हैं, उतनी जल्दी हमारी बीमारी ठीक हो जाती है। इसके लिए डॉक्टर जो डिस्पेंजा के यू आर द प्लासिबो का सारांश मैंने ऑलरेडी अपलोड किया है और वो आई बटन में कार्ड में भी दिया हुआ है, जिससे आप इस बात के बारे में अच्छे से समझ सकते हैं। ब्रह्मांड हमेशा संतुलन यानी बैलेंस करने की कोशिश करता रहता है, इसलिए जो भी वाइब्रेशन यानी विचार हम ब्रह्मांड को देते हैं वो उसके बदले में हमें उसके रिजल्ट यानी इफेक्ट वापस देकर बैलेंस बनाता है। हमें जो भी चाहिए वो बात सबसे पहले हमें अपने मन के लेवल पर बनना जरूरी है। जैसे अगर हमें शांति चाहिए तो पहले अपने मन को शांत करना होगा, फिर अपने आप बाहरी दुनिया में हमें शांति महसूस होगी। अगर हमें खुशी चाहिए तो हमें खुश होना होगा अंदर, चाहे जैसा भी हाल हो, माहौल हो, तभी हम अपनी बाहरी दुनिया में खुशी को अट्रैक्ट कर सकते हैं। यही नियम हर बात में लागू होता है। अंत में चार्ल्स हनेल मास्टर की के बारे में बताते हैं कि हम जब इस बात को समझ जाते हैं कि हम एक एनर्जी बीइंग हैं और हम इस ब्रह्मांड का हिस्सा है, उससे जुड़े हैं, तो हम इस बात को भी समझ जाते हैं कि इस ब्रह्मांड में जो भी उपलब्ध है वो हमें मिल सकता है। जैसे हम अपने घर के अंदर की हर चीज़ को अपनी कहते हैं और आसानी से उसका इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल उसी तरह हम सोल यानी कॉन्शियस लेवल पर, चैतन्य के लेवल पर इस ब्रह्मांड से जुड़े हैं, इसमें रहते हैं। तो ये हमारा घर है और यहाँ अवेलेबल, इस ब्रह्मांड में अवेलेबल हर बात को हम इस्तेमाल कर सकते हैं, हम उसका उपयोग कर सकते हैं। बस उस हमारे रियल मी को जानना, पहचानना और समझना ही हमारे सफलता की मास्टर की है। तो चलिए दोस्तों, आज से ही ये सारे दिए हुए टेक्निक्स को हम यूज करना शुरू कर देते हैं और अपनी मास्टर की को ढूंढ लेते हैं। धन्यवाद।